मृदा पृथ्वी की सबसे ऊपरी परत होती है। ये पृथ्वी पर पाई जाने वाली महत्वपूर्ण संपदाओं में से एक है। हम अपने आसपास देखते हैं कि कृषि के लिए मृदा की जरूरत पड़ती है और कृषि से हमें भोजन प्राप्त होता है, तो हम समझ ही सकते हैं मृदा हमारे लिए कितनी महत्वपूर्ण संपदा है। वीडियो के इस भाग में हम निम्न के बारे में पढ़ने वाले हैं। शुरू करते हैं, मृदा किन कारकों से मिलकर बनती है। मृदा निम्न कारकों से मिलकर बनती है: सूर्य, जल, वायु और जीवित जीव। सूर्य दिन के समय पत्थरों को गर्म कर देता है, जिससे वे प्रसारित हो जाते हैं, और रात के समय पत्थर ठंडे हो जाते हैं और ये संकुचित हो जाते हैं। बार-बार प्रसारित और संकुचित होने से पत्थरों में दरार आ जाती है और ये टूट-टूट कर छोटे-छोटे टुकड़ों में विभाजित हो जाते हैं। पानी। पानी एक अन्य कारक है जो मिट्टी के निर्माण में मदद करता है। यह दो तरह से काम करता है। पहला, सूर्य के ताप के कारण जल पत्थरों की दरारों में जा सकता है और यदि यह जल उन दरारों में जम जाता है तो यह दरारों को और चौड़ा कर देता है और छोटे कणों में तोड़ देता है। दूसरा, तेजी से बहता हुआ जल अपने साथ-साथ छोटे सभी पत्थरों को बहा कर ले जाता है और ये पत्थर एक दूसरे के साथ टकरा कर भी छोटे-छोटे कणों में बदल जाते हैं। तीसरा कारक है वायु। जिस तरह जल में पत्थर एक दूसरे के टकराने के कारण टूटते हैं, उसी प्रकार तेज हवाएं भी पत्थरों को तोड़ देती है और वायु मृदा के कणों को एक स्थान से दूसरे स्थान तक भी ले जाती है। आखिरी कारक है जीव। मृदा के निर्माण में जीवित जीव भी एक महत्वपूर्ण भूमिका निभाते हैं, जैसे कि लाइकन। लाइकन अक्सर मिट्टी की सतह पर उगते हैं और यह एक ऐसे पदार्थ को छोड़ते हैं जिस कारण चट्टान की सतह छोटे-छोटे कणों में टूट जाती है। दूसरा है मॉस, जिसे हम काई भी कहते हैं। मॉस छोटे-छोटे पौधे होते हैं जो कि मृदा पर उगता है। मॉस पत्थर को और अधिक तोड़ने में सक्षम होते हैं। तो इस प्रकार ये सभी कारक मिलकर मृदा को बनाते हैं। चलिए अब हम भूमि प्रदूषण के बारे में बात करते हैं। पहले देखते हैं मृदा में होता क्या है। मृदा में चट्टान के छोटे-छोटे कण होते हैं और सड़े गले जीवों के भी छोटे-छोटे टुकड़े मिले होते हैं, जिसे हम ह्यूमस कहते हैं। मृदा में विभिन्न प्रकार के सूक्ष्म जीव भी मिले होते हैं। मृदा की ऊपरी परत, जिसमें छोटे-छोटे कण, ह्यूमस और जीव होते हैं, उसे ऊपरी मृदा कहते हैं।
ध्यान दें, मृदा के गुण को उसी में मौजूद ह्यूमस की मात्रा और जीवों के आधार पर किया जाता है और कभी-कभी बड़ी मात्रा में उर्वरकों और पीड़कनाशकों का उपयोग करने से मृदा के जरूरी जीव नष्ट हो जाते हैं, जिससे मृदा की उर्वरता में भी कमी आ जाती है। तो इस प्रकार उपयोगी घटकों को मृदा से हटाना या दूसरे हानिकारक पदार्थों को मृदा में मिलना जो कि मृदा की उर्वरता को प्रभावित करते हैं, इसे मृदा प्रदूषण कहते हैं। अब वीडियो को रोकें और मृदा प्रदूषण, जिसे हम भूमि प्रदूषण भी कहते हैं, की परिभाषा को अपनी कॉपी में नोट कर लें। तो यहाँ हमने मृदा प्रदूषण के बारे में पढ़ा। चलिए अब मृदा अपरदन, जिसे अंग्रेजी में सॉइल इरोजन कहते हैं, को समझते हैं। बहते पानी या वायु के साथ मृदा के कणों का अपने मूल स्थान से दूसरे स्थान पर परिवहन होने को मृदा का अपरदन कहते हैं। मृदा अपरदन ज्यादातर उन क्षेत्रों में होता है जहां मृदा पौधों से ढकी नहीं होती है। आइए इसे क्रियाकलाप से समझते हैं। एक ही तरह की दो ट्रे लें और दोनों ट्रे को मृदा से भर लें। पहली ट्रे में कुछ पौधों को लगा दें। इसके बाद दोनों ट्रे को एक ही कोण पर झुका दें और दोनों ही ट्रे में समान मात्रा में जल डालें। अब ट्रे बाहर निकलने वाली मृदा की मात्रा पर ध्यान दें। आप देखेंगे कि पहले ट्रे की तुलना में दूसरी ट्रे से ज्यादा मृदा निकलेगी। इस क्रियाकलाप से हम निष्कर्ष निकाल सकते हैं कि बिना पौधों के ऊपरी मृदा ढीली होती है, जिस कारण तेज वायु या जल के द्वारा आसानी से कहीं भी जा सकती है। चलिए अब एक प्रश्न करते हैं। प्रश्न आपके सामने है और आपका समय शुरू होता है अब। समय समाप्त। इसका उत्तर देखते हैं। सही उत्तर है चौथा विकल्प। वीडियो को रोकें और इस प्रश्न को अपनी कॉपी में नोट कर लें। यहीं पर ये टॉपिक समाप्त होता है और आपको पता है आपको क्या करना है। आपको स्क्रीन पर दिए गए प्रश्नों को खुद से हल करना है। धन्यवाद।